चलिए यहाँ पर मान लेते हैं आपको एक ऑप्शन में ऑफ़र किया जाएगा कि भाई आपको एक डेढ़ लाख रुपए की job दी जा रही है और एक बीस हज़ार रुपये वाला business दिया जा रहा है जिसमें आपको महीने का बीस हज़ार रुपये बचने वाला है। आप क्या करना पसंद करोगे? video बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो video को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। हेलो एंड welcome friends, मेरा नाम है Anoop Singh और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। इसी तरीके से हाई क्वालिटी एजुकेशनल वीडियोज़ को देखने के लिए इस चैनल को भी सब्सक्राइब करें और हाँ, साथ में आने वाले बेल आइकन को भी प्रेस कर दे ताकि आप किसी भी लेटेस्ट video की लेटेस्ट अपडेट मिस ना कर सकें। So let's get started. एक डेढ़ लाख रुपए वाली Naukari और एक बीस हज़ार रुपये वाला business. मोस्टली यहाँ पर लोग जो इंडिया में होंगे, वो जो नए बंदे होंगे, जिन जो business थॉट के होंगे, वो चुनना पसंद करेंगे कि भाई मैं business चुनूंगा, business चुनूंगा। अब जिनके मन में बचपन से बिठा दिया गया है नौकरी नौकरी, वो लोग नौकरी भी चुन सकते हैं। देखिए, मगर अधिकतर लोग यहाँ पर जो है वो कहेंगे कि मैं बीस हज़ार रुपये का business चुनूंगा, उसको बहुत ज़्यादा ग्रो करूँगा। मेरे अकॉर्डिंग ये पागलों वाली बात हो जाएगी। अगर कोई जीनियस बंदा होगा वो इस, इस सिचुएशन में क्या करेगा, पहले उस job को कर लेगा, उस job को कम से कम एक से डेढ़ साल करेगा, उससे एक्सपीरियंस गेन करेगा, उससे पैसे इकट्ठे करेगा, इनकम इकट्ठा करेगा। और वो अगर बीस हज़ार रुपये का business करता, I think वो इतनी तेज़ी से ग्रो नहीं हो सकता था जितनी तेज़ी से वो उस नौकरी से पैसा कमा कर उस पैसे को एक जगह पर इन्वेस्ट करके अमीर बन सकता है, रिच बन सकता है, ग्रो हो सकता है। अब जिनको यहाँ पर ये लगता है कि नौकरी बुरी है, तो आप बताइए, आपने सत्य नडेला का नाम सुना है या फिर सुंदर पिचाई का नाम सुना है? सत्य नडेला जो कि माइक्रोसॉफ्ट में चीफ एग्जीक्यूटिव हैं, या फिर अगर हम बात करें सुंदर पिचाई सर की, तो वो गूगल में इतने बड़े पद पर हैं कि उनको हर कोई जानता है। आज इनकी जो महीने की इनकम होती है वो करोड़ों में होती है, करोड़ों में खेला करते हैं महीने में। तो आपको क्या लगता है कि ये लोग अगर business करते तो इतने सफल हो पाते? शायद ये इतने सफल हो पाते, पर अगर ये नौकरी भी कर रहे हैं तो आज के टाइम में इनको इस नौकरी से कोई पछतावा नहीं है। टोटल चीज़ जो है वो डिपेंड करती है कि आप चाहे नौकरी कर रहे हो, चाहे अपना business स्टार्ट करने जा रहे हो, चाहे कुछ भी कर रहे हो, क्या आप मेहनत कर रहे हो। अब यह मेहनत भी जो होती है वो दो टाइप की होती है, एक होती है ब्रेनली, एक होती है फिजिकली। ठीक है, आप अगर ब्रेनली करते हो तो बहुत ज़्यादा ग्रो हो सकते हो, फिजिकली करते हो तो अपने बॉडी को ग्रो कर सकते हो। एक बॉक्सर होता है, जो एक बॉडी बिल्डर जो होता है, वो दिन रात फिजिकली मेहनत करता रहता है लगातार खुद को ग्रो करने के लिए, पर वो अपने कद को ग्रो करता है, अपनी बॉडी को ग्रो करता है, पर जो अपनी हैसियत होती है उसको इतना ग्रो नहीं कर पाता है। पर अगर हम बात करें कि कोई बंदा अगर अपने दिमाग से हार्ड वर्क कर रहा है, मेहनत कर रहा है, तो वो अपनी ज़िंदगी को ग्रो करता है, अपनी लाइफ को ग्रो करता है, अपने जीने के तरीके को ग्रो करता है। आप क्या कर रहे हो?
वरना मेहनत की अगर यहाँ बात करें तो मेहनत तो एक रिक्शे वाला भी करता है, मेहनत वो मजदूर भी करता है जो हमारे घर बनाता है, मेहनत वो मोची भी करता है जो लोगों के चप्पल बनाता है, और मेहनत वो गधा भी करता है जो दिन रात अपने मालिक के कपड़े ढोता रहता है। पर एक्चुअली अगर हम बात करें तो यहाँ हर किसी को सही दिशा नहीं पता होती है, पर I think आपको पता है। आप चाहे किसी भी फील्ड में क्यों ना हो, अगर आपको रिच बनना है, अपने फील्ड का एक्सपर्ट बनना, जाहिर सी बात है कि आपको सबसे पहले पैसे की ज़रूरत पड़ेगी। जब आपके पास पैसे होंगे तो उसे आप इन्वेस्ट भी कर सकते हैं, और जब आप पैसे को इन्वेस्ट करेंगे आप तभी रिच बन सकते हैं। कमाकर कोई रिच नहीं बना है, इतिहास गवाह है। आप किस तरीके से अपनी किस स्ट्रैटेजी पर काम कर रहे हो, किस काम को कर रहे हो, कितना कमा रहे हो, हर चीज़ मैटर करता है। पर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप इन्वेस्ट कर रहे हो या फिर नहीं कर रहे हो। और अगर आप हम बात करें Naukari Aur business के बीच में, तो आप दोनों में से चाहे कुछ भी करो, क्या आप मेहनत कर रहे हो? अगर आप मेहनत कर रहे हो तो आप नौकरी में भी करोड़ों कमा सकते हो, मेहनत नहीं कर रहे हो तो I think business में भी आपको हज़ार रुपये मिलने मुश्किल है। चलिए हमारे आसपास खुली किसी नई और छोटी सी दुकान का एग्जाम्पल लेते हैं। उस दुकान वाला बंदा अगर सिर्फ दुकान खोल लिया और बैठ गया आराम से, आ कोई कस्टमर आएगा आएगा आएगा, क्या उसके पास कोई कस्टमर आएगा? जी नहीं आने वाला, क्योंकि उसकी दुकान नहीं है, इतने लोग उसको जानते नहीं है। हाउ, किस तरीके से उसके दुकान पर कस्टमर्स आएंगे, अट्रैक्ट होंगे। पर वही मान लेते हैं कि चलिए उस बंदे ने दुकान खोल तो लिया है, पर वो अब उस स्तर पर मेहनत कर रहा है उस दुकान को ग्रो करने के लिए। वो क्या करता है कि कभी जो प्रोडक्ट्स हैं उनकी सेल लगाता है, वो क्या करता है कभी जो प्रोडक्ट्स हैं उनको कुछ डिस्काउंट रेट पर देता है, वो कभी क्या करता है कि वो जो प्रोडक्ट्स हैं उन प्रोडक्ट्स को बाहर दुकान के टांगता है ताकि लोगों को दिख सके। वो कभी क्या करता है कि अपने दुकान के एडवर्टाइजमेंट को अपने एरिया भर में फैला देता है, पोस्टर्स लगवा देता है सौ डेढ़ सौ रुपये के। कभी वो क्या करता है कि अपनी शॉप को फेसबुक पर लोगों तक शेयर करता है, लोगों तक पहुंचाता है, नई नई चीज़ों पर डालता है। कभी वो क्या करता है अलग अलग वेबसाइट्स पर, अलग अलग जगहों पर अपनी दुकान के बारे में बताना स्टार्ट करता है। कभी वो क्या करता है कि यूट्यूब पर अपनी दुकान की वीडियो डालता है और बताता है कि ये मेरी दुकान है, इस जगह पर मैं काम करता हूँ, ऐसे मैं रहता हूँ। कभी वो क्या करता है कि अपनी दुकान को गूगल मैप पर लिस्ट करता है। क्या वो खाली बैठने वाला बंदा है? नहीं। तो आप बताइए उस बंदे की दुकान नहीं चलेगी तो क्या उसकी चलेगी जो ऐसे खोल के बैठ गया दुकान, हाँ कोई कस्टमर आएगा, हाँ कोई कस्टमर आएगा, क्या आने वाला है उसकी दुकान पे कोई कस्टमर? तो देखिए जी, आप किसी भी फील्ड में हो, मेहनत और सही दिशा में मेहनत बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाती है। ओके गाइस, अगर video अच्छी लगी हो तो Instagram पर फॉलो ज़रूर कर लीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वरना आप Instagram पर जाकर सर्च भी कर सकते हैं Anoop Singh underscore ASK। Video अच्छी लगी हो तो video को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट video में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।